गुड मॉर्निंग फ्रेंड, आशा करते हैं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज का ब्लॉग आलू के पराठे से शुरू किया मैंने।
हेलो फ्रेंड्स, ये आज का मेरा ब्रेकफास्ट है, आलू के पराठे, चटनी और चाय।
देखिए आलू के पराठे खाइए सुबह सुबह, मज़े आ जाते हैं आलू के पराठे खा के।
और मैं दूध थोड़ी देर में पीऊँगी, वो चाय बच गई थी, कोई नहीं पीता।
तो एंजॉय करिए आप भी आलू के पराठे।
मम्मी और दीदी शादी में गए हुए हैं, मैं और भैया एडी हैं।
और
एडी स्कूल गई है, ये ऑफिस गए हुए हैं। तो अभी मैं ब्रेकफास्ट कर रही हूँ, आप लोग भी खा लीजिए आलू का पराठा। हेलो, मैं नहा धो के फ्री हो गई हूँ। टाइम भी हो गया साढ़े ग्यारह। एक घंटे में बहुत जल्दी जल्दी काम करा मैंने फटाफट। अब सारा सब, अब मैं नीचे जाऊँगी। थक गई मैं, करती नहीं हूँ ना, स्लोली स्लोली करती हूँ मैं काम, रेस्ट ले लेके। अभी मैंने जल्दी किया क्योंकि मेड आने वाली है। और मैंने एडी के लिए कपड़े निकाल लिए, नीचे ले जाऊँगी, उसकी यूनिफॉर्म चेंज करके बनाऊँगी। ठीक है, फिर नीचे मिलते हैं। हेलो, पौने बारह हो चुके हैं, अभी तक मेड भी मेड भी नहीं आई है। और हेलो फ्रेंड, मैं नीचे आ गई हूँ, पौने बारह बज गए हैं, अभी तक तो आई नहीं है काम वाली। देखो कितने बजे आती है। मैं नीचे बैठ, भैया जा चुके हैं अभी, थोड़ा सामान लाएंगे और उधर से फिर एडी को भी लेके आएंगे। मैं घर में अकेली हूँ इस टाइम, नीचे ही हूँ। और आप लोग बताइए, मुझे ब्लॉगिंग करने का कोई आइडिया नहीं है, बट मैं कोशिश करूँगी कि अच्छी से अच्छी आपको मतलब <laughs> बना, अच्छी से अच्छे आप लोगों को अच्छा लगे ब्लॉगिंग, क्योंकि मैं ही बनाऊंगी, अकेले पकड़ना है मुझे ही कैमरा पकड़ना है।
एडी मेरी बेटी छोटी है। मैं बोल रही थी जल्दी जल्दी बड़ी हो जाओ, फिर आप मुझे शूट करना, मैं आप बनाया करना। कह रही, नहीं माँ, मैं ना बनाया करूँगी और मैं ना बाबू को भी सिखा दूँगी। मैंने कहा, बेटा बाबू को तो बहुत टाइम लगेगा <laughs> बना करने में। तो बस थोड़ी थोड़ी देर में पूछेगी, माँ, बाबू क्या कर रहा है? अच्छा माँ, बाबू ने पार्टी कर ली? अच्छा माँ, बाबू खाना कैसे खाता है? मतलब इतने क्वेश्चन करती है ना वो, बहुत ज़्यादा, बट अच्छा लगता है। उससे टाइम उससे टाइम पास होता रहता है। <laughs> बातें पता नहीं कहाँ से लेके आती है आजकल के बच्चे। बहुत ज़्यादा स्मार्ट होते हैं। वीडियोस देखते रहते हैं, रील्स देखते रहते हैं तो पूछेगी, माँ, आपका पेट कटी, कैंची से कट होगा, आपका खून निकलेगा तो मैं रोऊँगी। फिर आप, फिर रोने, आँख में उसके आँसू आ जाते हैं कि माँ, आपको कुछ हो तो नहीं जाएगा। मैंने कहा, नहीं बेटा, कुछ नहीं होगा, बस अब उनको ये भी तो नहीं कह सकते कहाँ से उनको पता है, आजकल के बच्चे इतने स्मार्ट होते हैं, उनको पता है कि माँ की टमी में बेबी है। <laughs> क्योंकि एक्चुअली उसको बताना भी इसलिए पड़ा क्योंकि वो सोते समय लात मारती है। तो उसके पापा ने उसको बोला कि माँ, बेटा पैर मत चलाया करो, माँ की टमी में बाबू है, उसके चोट लग जाएगी। और तो तो उसका यही क्वेश्चन रहता है, माँ अच्छा बाबू की चोट तो नहीं लगी? मामू के तो इसलिए हम उसको बीच में कम ही सुलाते हैं साइड से, क्योंकि बच्चों को पता नहीं है ना, क्योंकि देखो अपने आप को ही देखना है, बच्चों को तो कुछ नहीं पता होता है, तो फिर अपने आप को सिक्योर करना होता है। <laughs> तो उसको थोड़ा सा हम साइड में सुलाते हैं। और बहुत ज़्यादा मतलब क्वेश्चन होते रहते हैं, माँ बाबू कब निकलेगा, कितना टाइम हो गया? मगर बाबू का टाइम होगा बेटा, होली के बाद निकलेगा, होली अभी होली के लिए टाइम है, अभी बाबू धीरे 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 बढ़ रहा है, अभी इतना छोटा है, ऐसे करके उसको समझाते हैं। क्यों? बच्चों को अगर अच्छी तरह समझाओगे ना तो बच्चे बहुत अच्छे समझ समझ जाएँगे। अगर बच्चों को आप उलझा के रखोगे कि मतलब या तो उसको अगर बच्चा कुछ पूछ रहा है उसका रिस्पॉन्स नहीं दिया आपने, तो बच्चे के माइंड में आती है, रहती है बात क्या है क्या नहीं, बट वो फिर क्या होता है धीरे धीरे बच्चे हमसे छुपाने लगते हैं, वो हमसे कोई बात शेयर नहीं करते हैं। तो फिर बच्चों को बताओ, मतलब डायरेक्टली नहीं तो इनडायरेक्टली इस तरीके से एग्जांपल दे के बताओ बच्चों को कि बच्चों बच्चों समझ भी जाएँ और फिर आपसे दोबारा क्वेश्चन पुटअप ना करें, ईजिली समझ जाएँ। क्योंकि छोटे बच्चों के क्या होते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं कि माँ ये क्या है, ये कैसे है, क्यों है, और कुछ लोग उसको डांट देते हैं, बच्चा वहीं मतलब वो हो जाता है एकदम कि मैंने ऐसा क्या पूछ लिया।
कि क्या मैंने ऐसी बात कर दी। तो वही चीज़ है कि बच्चों को हमेशा प्यार से समझाइए। तो मेरा बच्चे का जो नेचर है ना, बहुत, एक तो बहुत फ़नी है, चुलबुली है मतलब वो शांत नहीं कह सकते, बिल्कुल घर में आके आतंक है बादी हो जाती है। लेकिन मैं इतना वो नहीं करती हूँ कुछ, क्योंकि बच्चों का यही मतलब बचपना है। अभी से हम इन्हें इतना अगर फोर्स करेंगे, डांटेंगे, वो करेंगे तो उनका जो बचपन है वो छिन जाएगा ना। सी, अभी से सिंसियर क्या होने से क्या फ़ायदा, ये बताइए। एक टाइम पीरियड होता है, वो अपने आप ही ठीक हो जाएँगे। लेकिन हाँ बच्चों को ऐसा नहीं है कि मतलब गलती पे भी ना डांटो, ना वो, मैं गलती पे भी डांटो, उसको पता होना चाहिए। उसको बताओ ना कि आपने गलती क्या की। और फॉर एग्ज़ाम्पल कल की मैं बात बताऊँ, कल हम उद्यापन करने गए थे साईं बाबा के मंदिर तो उधर से आते हुए गोलगप्पे वाले, जैसे जैसे मैं देखती हूँ ना गोलगप्पे वालों को मेरे मुँह में पानी आ जाता है। अभी तो किसी चीज़ का मन नहीं कर रहा, बट गोलगप्पे खाने का बहुत मन करता है। मतलब खट्टा जो खाने का मन करता है बहुत, उसका जो पानी होता है ना ग्रीन ग्रीन सा और एकदम खट्टा, मज़ा आ जाता है। तो कल की बात थी आ, हम उधर से आ रहे थे गोल, मैंने कहा चलो, दीदी ने बोला कि हाँ भाभी चलो वहीं खाएँगे, घर पे ही ले लेते हैं, यहाँ तो लेट भी हो रहा है, क्योंकि आजकल मौसम भी इतनी जल्दी वो हो जाती है रात, और हमें आना भी था, खाना भी बनाना था, तो इस वजह से हमने वहाँ पैक करा लिए थे। घर में आए, घर में आके हमने क्या करा, खाना वो चाय वाय पी, उसके बाद हमने कहा गोलगप्पे खा लेते हैं जल्दी से। हमने जल्दी काम कर लिया, एक घंटे में राजमा चावल बनाए थे कल, राजमा चावल बना लिए फटाफट। उसके बाद हमने खाने के लिए हम बैठे गोलगप्पे, तो पता नहीं किस बात से वो समझ में नहीं आया, चिड़ी हुई थी एक तरीके से, फ़ोन देख रही थी। मैंने कहा एडी मैं आपको गोलगप्पे खिलाती हूँ। मैंने उसको गोलगप्पे में आ, हम सूजी वाले नहीं लाए थे, आटे वाले, सूजी वाले नुकसान कर जाते हैं ना, या तो हैंड टू हैंड खाओ वहीं पे तो वो सौ वो रहते हैं, घर तक आने से थोड़े वैसे हो जाते हैं, पसीज से जाते हैं। तो फिर हम खाने लगे, ले आए तो मैंने उसको एडी को खोला, मैंने कहा बेटा मैं आपको क्या कहते हैं एक गोलगप्पे में आ, पानी दे देती हूँ और थोड़ा सा ही पानी दूँगी, क्योंकि बच्चों का छोटा सा तो मुँह होता है बेचारों का, तो इतना पानी तो नहीं भर सकते। हाँ थोड़ा आलू और थोड़ा पानी लगा के मैंने उसको दिया। तो उसको पता नहीं क्या गुस्सा, पता नहीं किस बात से थी, मैंने समझ में नहीं आया उस टाइम, नहीं आया मुझे। उसने क्या करा, मैंने उसको ऐसे करके दिया, उसने एकदम यूँ मैश कर दिया गोलगप्पे को करके उसको, मुझे भी गुस्सा आया। मैंने कहा बेटा क्या हो गया, मतलब किस बात से क्या पर वो हो, चिड़ी हुई हो तुम? कुछ नहीं बोली उस टाइम तो। फिर वो मुंह उल्टा करके लेट गई। मैंने कहा चल कोई बात नहीं।
तो हम लोगों ने खा लिया, बट मेरा मन नहीं मान रहा था। मैंने कहा, सारे नहीं ख़त्म करती हूँ, या एटलीस्ट एक तो रहने दूँगी एडी के लिए, क्योंकि रात का टाइम था तो मैं उसको ज़्यादा देना पसंद नहीं करती हूँ। बच्चों को खांसी, पानी में खट्टापन होता है ना, खांसी वासी, आजकल मौसम भी इतना चेंज हो रहा है। मैंने कहा एक दे दे, एक तो रख दूँगी उसके लिए। मैंने एक रखा, फिर भी मैंने उससे बोला, बेटा कोई बात नहीं अच्छा मैं आपके लिए बार बार एक और देती हूँ। तो उसको इतना गुस्सा आ गया, उसने जो पानी था हमने जो हमने <laughs> पानी रखा हुआ था आ, मीठा पानी था उतना और उसने हाथ से यूँ यूँ कर दिया पूरा ऐसे करके। तो मैंने गुस्सा आया बहुत तेज़ और भैया को भी गुस्सा आया उसके एक चांटा भी मार दिया। फिर दीदी ने कहा भाभी आप मत जब भैया उन्होंने मारा है तो आप कुछ मत कहना। मैंने कहा कुछ नहीं कहूँगी किसी एक ने डांट लगा दी या मार दिया तो मैं क्यों वो करूँ? तो वो गुस्सा मुझे भी बहुत आया। हाँ मैंने कि क्या कर दिया? फिर भैया ने उसकी डांट लगाई तो वो थोड़ा मुँह बंद करके रोने लगी बहुत। फिर मैंने क्या करा, इसके पापा को फ़ोन किया। आ, पापा को फ़ोन मतलब ऐसे ही उनका फ़ोन भी आ गया था, मैंने पूछा क्या खाओगे खाने में ये? तो फिर मैंने उसको कहा चलो बच्चों को थोड़ा सा डराती हूँ। तो हम इसको बोलते हैं कि मारते कम है, ये बस ये बोलते हैं कि बोर्डिंग स्कूल भेज देंगे। बच्चे जो शैतान बच्चे होते हैं उनको बोर्डिंग स्कूल भेज देते हैं, उनको सब कुछ अपने आप करना पड़ता है, नहाना धोना सब कुछ करना पड़ता है अपने आप। तो वो थोड़ा सा डर जाती है। तो मैंने उनको ऐसे ही बोला, नॉर्मली झूठ मूठ फ़ोन कर कर दिया था। मैंने बोला वो एक ना वो वो बोर्डिंग का वो ले आना फॉर्म, वो एडी की बहुत ज़्यादा शैतानियाँ बढ़ रही हैं। तो और फिर वो <laughs> ये बात सुन के और रोने लगी धीरे तेज़ तेज़। मैंने कहा चलो कोई नहीं, रोने दो, अगर मैं इस टाइम उसको वो करूँगी तो उसको थोड़ा सा सिंपैथी सी हो जाएगी। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, मैंने मैंने उसको इग्नोर मारा वहाँ पे। कभी कभी माँ को भी अपना दिल मजबूत करना पड़ता है। तो ठीक है, तो वो थोड़ा सा वो हो गई। मैंने कहा फॉर्म लाना, एडी की शैतानियाँ बहुत बढ़ रही हैं, कल तो उसको भेजना ही है, ऐसा कह के मैं चली गई कमरे में भी। मैंने कहा ध्यान ही दिया उस की उसकी बातों पे। उसकी बुआ को थोड़ा तरस आ गया कि वो थोड़ी देर रो रोती है तो फिर उस छुपा भी लेती हैं, फिर डांट भी खा लेती हैं। मतलब होता ही है ना, बुआ को थोड़ा होता ही है अटैचमेंट भतीजी से या भतीजे से थोड़ा सा होता है कि भैया थोड़ा मतलब भाई भाई से या किसी के बच्चे हों तो उनसे ज़्यादा पजेसिव होती हैं। तो उसके बाद कोई बात नहीं, फिर मैं दूसरे कमरे में चली गई। तो मैंने बोला, बाद में मुझसे पूछा उसने कि उसके पापा आ गए थे, मैंने शिकायत, मैंने बोला कि ऐसे ऐसे एडी ने शैतानी करी। तो बोले ठीक है, मैं कल उसको बोर्डिंग भेज के आऊँगा। वो दूसरे कमरे में चली गई। मैंने कहा उसका टाइम हो गया खाने का। मैंने कहा एडी चलो खाना खाओ। तो बोली मैं नहीं खा रही, आपने मेरी शिकायत पापा से कह दी। तो फिर मैंने बोला बेटा तो मुझसे पूछने लगी, आपने माँ क्या कहते हैं, शिकायत कर दी? तो मैंने कहा, फिर मैंने बैठी मैं उसके पास, मैंने कहा, बेटा कि देखो मैंने आपको गोलगप्पे दिए थे, ठीक है, मेरी कोई गलती नहीं थी, आपने उसको पहली बार में उसको मैश कर दिया, इसमें मैं, आप मुझे क्या पता आप किस बात से चिड़ी हुई हो, या तो मुझे बताओ। और फिर दूसरी बात भी फिर मैंने आपको फिर कोशिश की देने के लिए, मैंने कहा कोई बात नहीं, फिर उसके बाद भी आपने पानी को, जो सारा पानी था उसमें हाथ डाल दिए गंदे। अगर अदरवाइज़ गर्म मतलब खाना रखा होता, कुछ भी रखा होता तो आप ऐसे करती तो फिर आपको बुरा लगता। तो कह रही थी नहीं, मैं फिर उसको थोड़ा सा रियलाइज़ हुआ कि हाँ मेरी गलती थी, तो बोली सॉरी। तो मैंने कहा कि चलो कोई बात नहीं, आगे से मत करना, क्योंकि बच्चों को ना समझाओ तो वो बहुत जल्दी समझ जाते हैं। और बच्चों को कभी ऐसे नहीं कि डांट दो उस बात पे, तो वो वही चीज़ें बच्चे फिर बात छुपाने लगते हैं। बारह बज गया है, अभी तक तो आई नहीं है, साढ़े बारह बजे छुट्टी होती है और अब आ गई हैं। दीदी आ गई है। हेलो, रात के ग्यारह बज गए हैं, मैडम सो गई, देखें कैसे सोई है। सुबह से उठते ही उसके बाद नहीं सोती है बिल्कुल भी। अब हम भी सोएंगे। अब ग्यारह बज गया है। बताना कैसा लगा मेरा ब्लॉग कमेंट में। अब नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं। Good night, bye bye.